सो हाय अगेन। तो इस वीडियो का फ्लो क्या रहने वाला है, हम लोगों ने ये तो डिस्कस कर लिया कि कैसे आइडेंटिफाई करेंगे इसको, ठीक है। अब एक बार आइडेंटिफाई कर लिया, अब मेरे पास काम क्या था कि यार कि कौन कौन से प्रॉब्लम्स मैं करवाऊँ, है ना। तो बेसिकली यार ये एरे और स्ट्रिंग्स के टॉपिक है, बेसिकली कोई भी टॉपिक है देयर आर अनलिमिटेड क्वेश्चंस, है ना, अनलिमिटेड प्रॉब्लम बन सकती हैं। और स्पेशली एरे और स्ट्रिंग की जब टॉपिक्स होते हैं तो उस पर तो पता नहीं कितनी प्रॉब्लम्स है ना। तो मैंने कुछ प्रॉब्लम्स चूज़ करी हैं, अराउंड टेन, ठीक है। फाइव हम लोग करेंगे फिक्स साइज़ पे और फाइव करेंगे हम लोग वेरिएबल साइज़ पे। हम लोग का एम क्या होना चाहिए कि बेसिकली ये क्वेश्चंस करने के बाद हम लोग कोई और भी प्रॉब्लम है उसको अप्रोच कर सकें। नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस मैटर नहीं करते, कंसेप्ट मैटर करता है कि इस प्रॉब्लम से तुम कितना सीख रहे हो। मैं तुम्हें सौ प्रॉब्लम करा दूँ और तुम सीख दो प्रॉब्लम के बराबर रहे हो तो कोई मतलब नहीं है। मैं तुम्हें दस प्रॉब्लम ही कराऊँ और तुम हज़ार प्रॉब्लम के बराबर सीख रहे हो तो वो बात है भाई कुछ, है ना। तो खैर वो सब छोड़ो। तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि हम लोग पाँच प्रॉब्लम्स इससे करेंगे फिक्स पे और पाँच करेंगे वेरिएबल्स पे, टोटल करेंगे टेन। और क्योंकि ये एरे और स्ट्रिंग का है, कुछ भी खास नहीं है, तो इसमें मैं कोड पहले की एक एक प्रॉब्लम में मैं दोनों की बता दूंगा कि कोड कैसे लिखना है। उसके बाद हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे कोड, ठीक है। क्यों? क्योंकि काफ़ी इजी कोड होने वाला है यार, एरे और स्ट्रिंग के क्वेश्चन है बेसिकली। कोड कोड तो लिख ही लोगे, है ना, कुछ नहीं है, लूप वूप लगेंगे, वाइल लूप लगेगा, इफ कंडीशन लगेगा, तो उतना तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि तुम लिख लोगे, है ना। तो अब आते हैं कि हम लोग कौन से प्रॉब्लम्स लेने वाले हैं, ठीक है। तो ऊपर आ जाते हैं। तो मैंने बोला कि यार प्रॉब्लम्स दो टाइप की होती हैं, एक तो होती है फिक्स साइज विंडो, एक होती है वेरिएबल साइज, है ना। तो फिक्स साइज में हम लोग करेंगे maximum subarray of size k। अच्छा मैक्सिमम भी है मिनिमम भी है, वो सब सिंपल वेरिएशन है यार। एक बार मैक्सिमम निकाल लोगे उसके बाद मिनिमम निकालना तो बहुत ईजी हो जाएगा, बस मैक्स का मिन करना होगा, वो सब देख लेंगे। ऐसे ही हम लोग वेरिएबल साइज में करेंगे लार्जेस्ट सब एरे ऑफ सम के, ठीक है। दिख रहा है ना, ये अपोजिट है, ये एक फिक्स साइज का वही सेम क्वेश्चन है और ये वेरिएबल साइज का सेम क्वेश्चन है। ये सबसे ईजी क्वेश्चन हैं sliding window के। इसके बाद धीरे धीरे हम लोग डिफिकल्टी लेवल बढ़ाते जाएंगे, ठीक है। तो फिक्स साइज में और क्या क्या करेंगे, first negative in every window size of k, count occurrence of anagram, maximum of all subarray of size k, max of minimum of for every window size, ठीक है। उसके बाद वेरिएबल साइज में क्या क्या करेंगे, largest sum string with distinct k distinct character, फिर length of largest sub string with no repeating characters. फिर करेंगे पिक टॉय। ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, मतलब ईजी है पर इसकी प्रॉब्लम स्टेटमेंट काफ़ी लंबी थी। तो बेसिकली ये मेरा एक दोस्त था, उसका कोई एग्ज़ाम हो रहा था, तो उसने पिक भेजी थी मुझे।
तो काफ़ी अच्छी प्रॉब्लम स्टेटमेंट है। इसमें पहचानना है बेसिकली, इसमें पहचानना है कि sliding window लगेगा। इसमें एकदम राइट अवे दे नहीं रखा तुमको कि हाँ यार ये sliding window का क्वेश्चन है। इसमें तुम्हें आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि हाँ यार sliding window का क्वेश्चन है। तो मज़ा आएगा इसको करने में। बाकी प्रॉब्लम तो काफ़ी ईजी है, एक बार समझ में आ गया तो। उसके बाद हम लोग लास्ट में करेंगे the question of sliding window, है ना। ये क्वेश्चन अगर तुमने कर लिया उसके बाद मैं बोल सकता हूँ कि यार तुम कोई भी sliding window का प्रॉब्लम लगा सकते हो। मतलब ये काफ़ी फेमस है यार sliding window की प्रॉब्लम, है ना। ये शायद लीट कोड पे हार्ड प्रॉब्लम है और हर जगह ही मिल जाएगी तुम्हें, काफ़ी फेमस है। मिनिमम विंडो सब स्ट्रिंग, है ना, हर एक प्लेटफॉर्म पे मिलेगी, गीक्स फॉर गीक्स पे, लीट कोड पे, हर एक पे मिलेगी। और अगर ये प्रॉब्लम तुमने एक बार कर ली तो आई होप, मैं ये तुमसे उम्मीद करूँगा कि तुम sliding window की कोई भी प्रॉब्लम कर सकते हो, क्योंकि काफ़ी दिमाग लग जाता है इसमें और इससे ज़्यादा टफ sliding window की क्वेश्चन बनते ही नहीं है, क्योंकि sliding window कंसेप्ट ही अपने आप में काफ़ी ईजी कंसेप्ट है, ठीक है। तो हम लोग ये दस क्वेश्चन करने वाले हैं, कूल। तो नेक्स्ट वीडियो से स्टार्ट करेंगे। पहले वीडियो के इसमें जब हम लोग पहला क्वेश्चन करेंगे जो कि ये होगा, इसका मैं कोड लिख के दिखा दूंगा थोड़ा थोड़ा, और इसका भी मैं कोड लिख के दिखा दूंगा थोड़ा थोड़ा। उसके बाद जितने भी हम लोग ये क्वेश्चन करने वाले हैं इनका मैं कोड नहीं लिखने वाला हूँ, क्योंकि काफ़ी कोड ईजी होने वाला है और इनके सेम ही होने वाला है। जो भी हम लोग पहला क्वेश्चन करेंगे उसके सेम कोड होने वाला है, राइट। तो आई होप काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks.
It's still me against the world, free speech without reserve. It's still me against the church. There is demons in my words. When I'm dreaming up a verse, I can hear them screaming.